कि अज़र की कमजोरी में सबसे ज़्यादा जो कॉमन फैक्टर है वो रिफ्रेक्टिव एरर है रिफ्रेक्टिव एरर का मतलब होता है कि हमारी आई बॉल का जो स्रक्चर है वो तब्दील हो जाता है यह तो आई बॉल लंबी हो जाती है यह शॉर्ट हो जाती है जिसकी वज़े से रेटिना के ओपर जो इमेज बनती है वो धुंदली होती है यह खराब होती है रिफ्रेक्टिव एरर्स तीन कसम के होते हैं सबसे पहला है मायोपिया मायोपिया का मतलब है जिन लोग को दूर की चीज दुंदी नजर आती है उसे हम मायोपिया कहते हैं ऊसके बाद है अईपरमेट्रूपिया में नस्दी की चीज़ जा वो धुंदली नजर आती है और तीसरी है एस्टिगमेटिस्म एस्टिगमेटिस्म के जो मरीज होता है उसको होरिजॉंटल और वर्टिकल लाइन्स जो है वो सही नजर नहीं आती है आई साइट की हेल्थ के लिए जो मैं आपको डाइट बताऊंगा वो तीनों किसम के लोगों को फायदा पहुचाएगी लेकिन जो मैडिसन बताऊंगा वो सिर्फ मायोपिया में फायदा देगी यानि जिन लोगों की दूर की नजर कंजोर है दूर का धुल्दा नजर आता है उनको फायदा देगी मायोपिया में बिसिकली आई बॉल नम्बी होने कि वज़े से रेटिना पर इमेज जो बनती है वो खराब होती है या धुंदली होती है हमें साफ नजर निया हाइपरमेटरोपिया में आई बॉल शौर्ट हो जाती है उसका स्ट्रक्चर जो एक चोटा हो जाता है जिसकी वज़े से रेटिना पर इमिज जो है वो खराब होती है इसके अलावा एक माइनर सा डिफेक्ट होता है जो आई बॉल है हमारी उसमें खम आ जाता है यानि थोड़ा टेड़ा पना आ जाता है उसकी वज़े से भी नजर में खराब भी प्यादा हो जाती है यह तो नजर की कमजोरी की एक पहली वज़र होता है दूसरी वज़़े है वाइटमिन एक की डिफिशेंस है वाइटमिन एक हमारी आई साइट के लिए बहुत ज़रूरी है अगर वाइटमिन एक की कमी हो जाए तो तब भी हमारी नजर कमजोर हो जाती है तीसरी वज़ए है आई बाल की इन्फेक्शं जैसे गंजक्टिव ऐटेस वजरा होता है आपको में सोज़िश हो जाती है उसकी वज़ए से आई बाल के जो स्ट्रक्चर है फेर वार उसमें तब्दील ही पैदा हो जाती है वह भी एक वज़े वलती है नदर की कमजोरी की तो बहराल जो डाइट में आपको बताऊंगा वह बहुत बड़ा रोल प्ले करती है नदर की बेहतरी के अंदर साथ मेडिसन भी बताऊंगा जो बहुत काम्याब मेडिसन है जाइट में सबसे पहले नंबर पर फिश आती है मचली मचली ओमेगा-3 से भरपूर होती है ओमेगा-3 जो है वह हमारी नजर की बेतरी के लिए बहुत जरूरी है उसकी वज़य यह है कि जो रेटिना का स्ट्रक्चर है पीछे जहां पर इमेज बनती है वह उमेगा-3 से बना हुआ होता है इसलिए मचली नंबर एक पर आती है डाइट के अंदर वह इसमें भी मचली में भी के एकसाम है जैसे चूना है चूना बहुत अच्छी मचली है उसके बाद सैलमन है ट्राउट है मैकरल है और दीगर मचली जो अविलेबल आपको होती हूँ वह आप इस्तामाल करें जितना ओमेगा-3 आपको मिलेगा उतना ही आपकी रेटिना जो है वह बेतर होगी और उसकी वज़े से आपकी आईसाइट भी बेतर होगी नमबर दो पर हमारी डाइट में नट्स आते हैं नट्स भी ओमेगा-3 से भरपूर होते हैं और इनके अंदर बहुत हाई लेवल का वाइटमिन-E भी होता है वाइटमिन-E हमारी जो एज रिलेटिड नजर की कमजोरी है उसको दूर करता है नट्स में सबसे पहले वालनट यानि अखरोट अखरोट आपका हैं उसके बाद काजू उसके बाद मूमफली और बदाम वगयरा ये ओमेगा-3 से भरपूर होते हैं और नजर की कमजोरी में भरपूर फायदा देते हैं नट्स के अलावा जो बीज होते हैं जैसे फ्लैक सीड से इनके अंदर भी उमेगा-3 भरपूर पाया जाता है ये भी आपकी नजर की कमजोरी में बहुत फायदा देंगे उसके बाद सिट्रस फ्रूट आता है सिट्रस फ्रूट वाइटमिन सी से भरपूर होता है और ये एक तिसम का एंटी एक्स ऑक्सिडेंट होता है जो हमारी नजर की कमजोरी को और खास और पर एज रिलेटेट कमजोरी है उसको बहुत फायदा पचाता है उसमें आप लेमन्स ले सकते हैं औरेंजिस ले सकते हैं ग्रेफरूट ले सकते हैं सब में वाइटमिन सी बहुत मिगदार में पाया जाता है उसके बाद हरी पते वाली सबजियां जिसमें सब से उपर पालक आता है उसके बाद केल और कॉलाड्स यह आप इस्तमाल करें हरी पत्ते वाले सब्जियों में एक तो वाइटमिन सी का बड़ा अच्छा सोह सही और इसमें लूटीन भी होता है और जी एकस एंधाइन भी होता है जो हमारी विजिन को बहुत फायदा बचाता है उसके बाद केरेट्स हैं केरेट्स के अंदर वाइटमिन A भरपूर मिधदार में होता है और इसमें बीटा कैरोटीन भी होता है जैसे कि मैंने पहले आपको बताया वाइटमिन A का बहुत बड़ा केड़ा होता है हमारे नजर की गमजोरी के अंदर या हमारे नगारे के बीतरी के लाइमिन आ के अंदर एक क्रोटीन कॉंपनेंट होता है जिसको 양ू रंदोर्पसिन कहते हैं ये अध्या को लाइट एबजार्ब करने में बहुत है उसके बाद सूइट प्रटेटोस हैं स्वीट पोटेटोज में भी गाजर की तरह बीटा कैरोटीन होता है और बीटा कैरोटीन एंटी आक्सिजेंट वाइटमिक ए का बहुत अच्छा सोर्स होता है तो ये हमारी नदर को भी बहुत फायदा पहुचाता है उसके बाद डाइट में बीफ आता है बीफ नदर भी आंग के पहुत पना कि निए हमारी जो आँख है वह बजाते होंद फुद हाई लेवल ऑफ जिंक से बनी होती है यह जोनी हमारी आंख के अंदर बहुत ज्यादा जिंक होता है खास तोर पर रेटिना के अंदर जिंग बहुत ज्यादा मिद्दार में पाया जाता है या उसके आस पास के रेटिना के आस पास के जो वैस्कुलर टिशूज हैं उनमें भी जिंग बहुत मिद्दार में पाया जाता है इसलिए चुकर बीफ जिंक से भरपूर होता है तो बीफ जो ओर्ड एज रिलेटिड विजन लॉस है या विजन की खराबी है उसको भी बहुत फाइदा पचाता है चिकन ब्रेस जो होता है उसमें भी जिंक होता है लेकिन वो बहुत कम मिधदार के अंदर होता है सबसे ज्यादा जिंक बीफ के अंदर पाएदाता है जो लोग नॉन वेजटेरियन्स हैं हो फिश और बीफ इस्तेमाल ज्याद से ज्यादाता है उसके बाद आते हैं अंडे अंड़ जो है वो बीज़तरी सोर्स है लुटिन और जी एकसेंथिन का लूटीन और जी एक्सेंदिन जो एज रिलेटेड आई लॉस है उसको प्रोटेक्ट करता है और अंडे जो हैं वाइटमिन सी वाइटमिन ए और जिंक का बेहतरी इन सोर्स है इसलिए अंडे भी हमारे अंदेजर को फायदा पहुचाते हैं सबसे आखिर में पानी आता है लोगों इस उनके बड़ी हैरत होगी कि पानी भी आँखों को फायदा पहुचाता है आप ज्यादा से ज्यादा पानी पिएं ताके डी हाइडरेशन कम से कम हो और जो आँखों की ड्राइनेस है खुश्की है उसमें भी आपको फायदा हो बड़ी के बाद में अपको एक्सरसाइस बताता हूं बड़ी की एक्सरसाइस करते हैं और अपनी हैल्थ को बेपा रखते इसी तरह आँखों की भी एक्सरसाइज होती है, सबसे पहले जो एक्सरसाइज है, वह एक्सरसाइज है, आप अपने ऐसे हथेलियों को ऐसे रखने, इसके अंदर हीट पैदा करें, जब यह हीट अप हो जाएं, उसके बाद अपनी आँखों के उपर आप ऐसे रखें, पांच सेकंड के लिए, और यह एक्सरसाइज आपने तीन बार रिपीट करनी है, उसके बाद एक्सरसाइज आती है, कि आप अपनी आँखों को रोल करें, सबसे पहले आप उपर देखें, इस तरह, उसके बाद, क्लॉक वाइज इस तरह, आँखों को रोल करें, दस बार, इस तरह, और उसके बाद, फिर उपर देखें और anti-clockwise आपको को इस तरह रोल करें ये भी आपने दस बार करना है उसके बाद इस तरह पैन अपने हाथ में पकड़ें और आम जितनी हाथ के आपकी लंबाई है इस हाथ की लंबाई तक आप इसको रखें आपने टिप के उपर नजर रखनी है यहाँ और इसको आइस्ता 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 प्री नजरों के पास तक लाएं जब यह तक रीबन 6 इंच रह जाए फिर इसको यहाँ रोक ले नजर आपके टिप पर रहनी चाहिए फिर आप इसको वापस ले जाएं इस तरह आइस्ता आइस्ता जब यह चेंज रह जाए उससे पहले आप पने इसको रोकना है यानि आपको इस सिंगल टिप नजर आनी सेगी है उसके बाद एक एकसरसाइज है आपने अपने अंगुठों से टैंपल्स को ऐसे मसाइज करना है इस तरह इस तरह आपने बीज बार मसाइज करना है दोने अंगुठों से उसके बाद है मिनी नैप हम जिसको कहते हैं आप अपना सर पीछे करें इस तरह और तीन मिनट के लिए आँखे बंद दर लें सिर्फ तीन मिनट के लिए आँखे बंद दर के रिलेक्स करें यह एक्सरसाइज इस जो है डाइट के साथ साथ दुवाई के साथ साथ आपको बहुत फायदा पुचेंगी डाइट और एक्सरसाइज के बाद अब हम मैडिसन पर आ जाते हैं मैडिसन आपने दो लेनी है पहली मैडिसन है फायसो स्टिगमा यह थर्टी पोटेंसि में आपने लेनी है डॉोप्स के शकल में आएगगए इसके दुश Все तीन रॉप्स फूटे से पाने मिलाकर दिन में तीन बार आपने पीन है उसके बार नमबर दो मेडिसन है कलकेरिया फॉस या कैल्शियम फॉसफॉरिकम ये दोनों नाम है दोनों में से किसी भी एक नाम से आप ले ले एक ही दवाई है ये टू हंड़िड पोटेंसी में आपने लेनी है इसके लिए दो से तीन डॉप्स आपने सुबह शाम लेनी है सिर्फ दो बार लेनी है फाईसास्टिगम जाए वो तीन बार लेनी है आप डाइट लें जो मैंने आपको बताईए एक्सरसाइज करें और मेडिसन इस्तमाल करें आपकी आईसाइट इन्शालला ज़रूर ठीक हो जाएगी अग्साइज करें